हेलो स्टूडेंट्स, मैं पीयूष राजपूत और आपका अपना चैनल piyush coaching classes। जैसे बच्चों आपको पता ही है कि सीबीएसई ने जो एग्जाम का पैटर्न वो बदल दिया है, उसमें उसने केस स्टडी यानी कि जो एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन है उसमें उसने केस स्टडी और Assertion Reasons वाले क्वेश्चन है जो वो पहले टर्म यानी टर्म फर्स्ट के एग्जाम में पूछेगा। तो पैसेज के लिए तो हमने पूरी सीरीज चलाई हुई है, तो मैं सोच रहा हूँ कि हम Assertion Reasons के भी कुछ क्वेश्चंस करें जिससे हमारे मार्क्स कटने की पॉसिबिलिटीज़ ख़त्म ही हो जाए, कोई मार्क्स न कटे, एकदम पूरे पूरे मार्क्स आए। तो बच्चों आज हम पांच अपने Assertion Reasons करते हैं। इसी तरह से हम कई से अगर हम 200-300 Assertion Reasons कर लेंगे तो हमारे कॉन्सेप्ट काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो जाएंगे। तो शुरू करते हैं बच्चों अपने क्या कह रहे हैं हमारे Assertion Reasons में। तो आपको ये तो पता ही है इसमें चार आपके ऑप्शंस होते हैं। जो पहला ऑप्शन है वो क्या कहता है, देखो बच्चों, वो बताता है कि अगर ए और आर जो आपके पास Assertion और Reason है दोनों ट्रू हैं और एक्सप्लेन भी कर रहा है Reason, तो ए ऑप्शन होता है। दोनों तो सही हैं लेकिन एक्सप्लेशन नहीं है तो वो हमारा बी ऑप्शन है। पहला सही है, दूसरा गलत तो सी ऑप्शन, दोनों गलत तो डी ऑप्शन। ये याद आपको रखना है, ठीक है। पहला पढ़ो क्या कहता है, कह रहा है there exist Coulomb attraction between two bodies, both of them may not be charge. ये कह रहा है कि अगर दो बॉडी एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रही हैं तो जरूरी नहीं है कि दोनों चार्ज हो। बिल्कुल सही बात है। यानी कि अगर आप देखोगे तो एक अगर बॉडी आपकी पॉजिटिव है और दूसरी बॉडी आपकी कैसी है, निगेटिव है, तो उनमें अट्रैक्शन होता है। लेकिन अगर आपके पास एक बॉडी चार्ज है दूसरी चार्ज नहीं है, ठीक है ना, एक बॉडी कैसी है चार्ज और दूसरी नहीं है, तो बाय इंडक्शन भी इन दोनों में क्या हो जाएगा बच्चों, अट्रैक्शन होगा। तो ये बात आपका जो Assertion है वो बिल्कुल सही है। In Coulomb attraction two bodies are oppositely charge, ये बात सही है कि दो बॉडी अगर अपोजिटली चार्ज होंगी तभी बच्चों वो एक दूसरे को अट्रैक्ट कर सकती हैं। तो मैं कह सकता हूं कि भाई आपका जो पहला ऑप्शन है वो बिल्कुल सही है, लेकिन जो दूसरा ऑप्शन है वो उसको एक्सप्लेन नहीं करता। ये बात है तो दोनों सही बातें। तो ये हमारा जो ऑप्शन हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा, इसका बी ऑप्शन, ठीक है। चलो भाई अगला पढ़ते हैं। कह रहा no two electric line of force can intersect each other, the tangent at any point of electric lines of the given the direction of electric field. देखो बच्चों ये कह रहा है कि जो दो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस होती हैं, अगर मैं बात करता हूँ एक लाइन ऐसे है और एक लाइन ऐसे है, ये दूसरों को कट नहीं करती। क्यों नहीं करती, वो बता रहा है कि जिस पॉइंट पर भी ये कट करेंगी उस पॉइंट पर इसकी दो डायरेक्शन होंगी इलेक्ट्रिक फील्ड की, एक इधर होगी एक इधर, यानी कि जो भी उस पॉइंट पर नेट इलेक्ट्रिक फील्ड होगा उसकी दो डायरेक्शन होंगी, जो कि पॉसिबल नहीं है। तो बात सही है कि tangent at any point of two electric line gives the direction of electric field. बिल्कुल दोनों Assertion भी सही है, Reasons भी सही है और उसको एक्सप्लेन भी कर रहा है। क्लियर है इतनी बात, ओके। तो हमारा इसका जो ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ए।
ठीक है, चलो भाई अब क्या कहता है, electric force acting on a proton and electron moving in uniform electric field is same, whereas acceleration of electron is 1836 time of proton. Okay, आपने फॉर्मूला पढ़ा था F is equal to होता है क्यू ई और एक F is equal to होता है एम ए। तो एक्सेलरेशन जो हो जाएगा वो क्यू ई अपॉन एम हो गया। तो जिसका मास कम होगा उसका एक्सेलरेशन ज़्यादा होगा। और आपको पता है कि जो मास ऑफ प्रोटॉन है वो आपका 1836 टाइम्स होता है मास ऑफ इलेक्ट्रॉन के। तो ये बात बिल्कुल सही है और ये इसको एक्सप्लेन भी करता है, तो यानी कि ऑप्शन हो गया आपका ए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। कह रहा as a force is a vector quantity, ठीक है, hence electric field intensity is also a vector quantity. The unit of electric field intensity is newton per coulomb. तो इसने क्या बोला, इसने बोला है कि जो फोर्स है वो एक वेक्टर क्वांटिटी है, इसलिए इलेक्ट्रिक फील्ड भी एक वेक्टर क्वांटिटी है, बिल्कुल सही बात है। Then the unit of electric field is intensity is newton per coulomb, यानी कि आपको पता है कि एफ इज इक्वल टू होता है क्यू ई, तो इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला हो जाएगा एफ अपॉन क्यू, यानी कि न्यूटन पर कूलम। ये बात भी बिल्कुल सही है और ये उसको एक्सप्लेन नहीं, दोनों सही हैं, ए भी सही है और आर भी सही है, लेकिन एक्सप्लेनेशन नहीं है, तो ऑप्शन हो गया इसका बी। सही है भाई, दोनों चीज़ें सही हैं लेकिन एक्सप्लेन नहीं कर रही है, तो बी ऑप्शन है। चलो बच्चों अब आते हैं फिफ्थ पर। क्या कह रहा है, sharper is the curvature of spot on a charge body, lesser will be the surface charge density at that point. आपको पता है, इससे देखें सिग्मा आर जो होता है वो कांस्टेंट होता है। तो और एक बात का और ध्यान रखें, जैसे कोई भी है और जिस भी पॉइंट पर ये है बिल्कुल शार्प बना होता है, तो बच्चों ध्यान रखना जहाँ पर बिल्कुल शार्प एज होती है वहाँ पर सबसे ज़्यादा चार्ज डेंसिटी होती है। यहाँ पर अगर आप बात कर रहे हो तो चार्ज डेंसिटी बच्चों मैक्सिमम होगी, क्या होगी, मैक्सिमम, ध्यान रखना। ये बात बिल्कुल गलत है, उसने बोला था sharper is the curvature of spot on charge body lesser will be the surface charge density. जहाँ पर कोने ये बनते दिख जाएँ समझ लो कि सबसे ज़्यादा चार्ज डेंसिटी है और लीकेज की भी सबसे ज़्यादा चांसेस वहीं होते हैं। अगला कह रहा है electric field is non zero inside a charge conductor. देखो भाई जो हमारा कंडक्टर होता है उसके अंदर कह रहा है ना electric field is non zero, जो कंडक्टर होता है सारा का सारा चार्ज उसके सरफेस पर होता है, और जब सारा चार्ज सरफेस पर होगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगा, जीरो। ये बात भी गलत है, तो जो ऑप्शन हो जाएगा वो डी, क्योंकि दोनों के दोनों गलत हैं। क्लियर है बात इतनी। तो इस Assertion Reasons में जो हमने देखा वो अधिकतर किस पर था, इलेक्ट्रिक फील्ड, कि इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं कर रही हैं, एक्सेलरेशन कैसे डिपेंड्स कर रहा है, या फिर आपने देखा कि अगर इलेक्ट फोर्स वेक्टर क्वांटिटी है तो इलेक्ट्रिक फील्ड भी है, वो जहाँ पर शार्प एज होती है वहाँ पर सबसे ज़्यादा चार्ज डेंसिटी होती है। तो ये बच्चों आपको पांचों Assertion Reason क्लियर हो गई। ऐसे ही हम धीरे-धीरे बहुत सारे Assertion Reasons को करेंगे। तो आज की क्लास में सिर्फ इतना ही। Thank you.